प्रम बात करते हैं नीमच में चोरो की नीमच में दिन बदिन चोरो के होसले बुलंग होते जा रहे हैं अब चोरो ने यादव मंडी के इरादा कृष्ण मंदिर को अपना निशाना बनाया है चोरो ने मंदिर की दान पेटी को तोनकर हजारों रुपे पर हास साप कर दिया औ चोरों ने यहां लगी दान पेटी के ताले तोड़कर हजारों रुपे की चलावा राशी पर हास साफ कर दिया है बताया जा रहा है कि चोर दान पेटी से केवल बड़े नोट ही अपने साथ लेकर गए दस और पाँच के छोटे नोटों को उन्होंने वहीं छोड़ दिया घटना की जानकारी मंदिर के पुजारी को तब लगी जब वे सुभा मंदिर पर पूजा के लिए पहुँचे इसके बाद पुजारी ने उक्त घटना की सूचना सीटी पुलीस को दी मामले की जाँच करते हुए सीटी पुलीस मौके पर पहुँची और मामले की तफ्ती शुरू की साथ ही आसपास के सीटी वी फुटेज भी खंगाले जा रहे हैं मंदिर पुजारी संजे ने जानकारी देते हुए बताया कि यादो मंदी स्थीत रादाकृष्ण मंदिर में बीती रात अग्याच चोरों ने पहले मंदिर की दान पेटी के ताले तोड़े फिर उसमें रखी हजारों की नगदी ले गए पुजारी संजे ने बताया कि दान पेटी बीते तीन सालों से नहीं खोली गई थी एसे में कितनी राशी चोरी हुई है ये कहपाना मुश्किल है वहीं पुजारी ने बताया कि चोर सभी बड़े नोट ले गए और 10 और 20 के छोटे नोट छोड़ गए पुजारी दुआरा कयास लगाया जा रहा है कि चोर मंदिर से लगे एक हिस्से से आसानी से उपर तक पहुंचे हैं जिसके बाद उन्होंने घटना को अंजाम दिया बेरहाल उक्त मामले में पुजारी दुआरा नीमस सेटी थाने में एक शिकायत दर्ज करवाई गई है पुजारी की शिकायत पर पुलीस ने अग्याद चोरों के खिलाफ विभिन धाराओं में मामला पंजिबत कर तलाश प्रारंब कर दी है यह कल रात की गड़ना आए है हमको सुवे मालम पड़े जब मंदिर खुलने आए न च्छे बजे तब यह ताला टोटा हो पड़ा था और कम से कम भी 2017 से बंद है यह पेटी इस वाँ यह अभी ताला दोड़ायन होना और सोगे और दोसर की जो भी राशी थी वह ले गए और दस वह बीस के नोट पड़ा हुआ है यह बड़े बड़े नोट दे वह लेकिए यह रादाकृषन निमा सीटी आदा मंदी के मंदीर है अब वो जाच करेगी सारवचनिक वहां से पीछे से चड़के और चोरी करिए और 2017 से यहां पे इस पेटी को खोला नहीं गया है समाज द्वारा किसी कारण वर्ष और इस बीच में बड़े बड़े उत्सव भी बने हैं समाज जोनों ने खूब दान दक्षिना अपनी तरब से डाला है तो एक बड अशासन जे हमारा निवेदन है यादव समाज का कि वह जल्द से जल्द चोरों को पकड़े और समाज की जो राशी है वह वापस दिलवाने का काम